Hello and welcome to the class. कल की क्लास हिबा के बारे में थी, जहां हमने गिफ्ट के बारे में पढ़ा था, क्योंकि हिबा जो है गिफ्ट होता है muslim law में, और वो क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स रखता है वो सब हमने कल की क्लास में पढ़ लिया था। आज की क्लास में हमें पढ़ना है मूसा के प्रिंसिपल को, और इसके साथ साथ जो गिफ्ट हमने कल पढ़ा था क्या उसको रिवोक किया जा सकता है या फिर नहीं किया जा सकता, और अगर किया जा सकता है तो किन कंडीशन में किया जा सकता है। पहले समझते हैं मूसा के प्रिंसिपल को। समझिए इस बात को एक एग्जाम्पल से। ए, बी और सी तीन लोग हैं जिनका ये घर की ओनरशिप है, तीनों के पास इस घर की ओनरशिप है, लेकिन ये नहीं पता कि ए का हिस्सा क्या है, बी का हिस्सा क्या है और सी का हिस्सा क्या है। अब क्या हुआ, ए ने अपने हिस्से को डी को गिफ्ट कर दिया। चूंकि ये नहीं पता था कि ए का हिस्सा कौन सा है, तो क्या ये गिफ्ट वैलिड है या फिर नहीं। इसी चीज का जो है जवाब देता है हमें मूसा। मूसा का मतलब होता है कंफ्यूजन। अब कंफ्यूजन का मतलब यहाँ समझ में आ गया, क्योंकि ए, बी, सी तीन लोग हैं, अभी प्रॉपर्टी में शेयर उनका नहीं पता कितने का किसका है, तो वो उसमें से एक व्यक्ति ने गिफ्ट कर दिया, तो कंफ्यूजन अराइज हो गया कि डी को कौन से वाला हिस्सा मिलेगा। जैसे कि बी जो है उसका ये इसमें सामान रखा हुआ है, ये अपना कमरा ऐसे बोलते हैं, क्योंकि हमें पता है घर में सबके अलग अलग कमरे होते हैं, बट ये तो नहीं होता ना कि ओनरशिप हो गई उस कमरे की, भले ही सामान रखा है। अब ये जो है ए का गिफ्ट जो है वो इस घर के अंदर है, बट कौन सा कमरा है या कितना शेयर है वो सब नहीं पता है। तो डी क्या करता है, ये वाले कमरे में आके अपना सामान रख देता है। अब बी बोलता है ये तो मेरा कमरा है, तो कंफ्यूजन हो गया क्योंकि अभी नहीं पता था कि ए को कौन सा हिस्सा मिलेगा। से फॉर इंस्टेंस ए को हमने ये वाला हिस्सा दिया, तो यहाँ जो कमरे होंगे वो डी को मिलेंगे, है ना। तो उसी का जो है हमें कंफ्यूजन के बारे में बताते हुए मूसा जो है आंसर करता है। मूसा कहता है कि दो तरीके की प्रॉपर्टी होती है, इनडिवाइजेबल और डिवाइजेबल। इनडिवाइजेबल का मतलब जिसको डिवाइड नहीं किया जा सकता, जैसे कि बेस्ट एग्जांपल होता है स्टेयर केस, सीढ़ियां। घर में जीना होता है, अब वो जीने की चार सीढ़ी में ए की चार सीढ़ी, बी की चार सीढ़ी, सी की, ऐसा तो पॉसिबल नहीं होगा ना। तो जहां पर ऐसा होता है कि प्रॉपर्टी इनडिवाइजेबल है, डिवाइड नहीं हो सकती, जैसे सिनेमा हॉल है, तो अगर सिनेमा हॉल कुछ भाइयों के बीच में बंटवारा होने लगे तो कैसे आधी स्क्रीन इसकी आधी स्क्रीन इसकी, ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती, तो इनडिवाइजेबल है। तो जहां पर ऐसी प्रॉपर्टी को गिफ्ट कर दिया जाता है जो कि को ओनर्स में है, क्योंकि को ओनर्स में है और शेयर स्पेसिफाई नहीं है, तो उसको बोला कि प्रॉपर्टी कर दी, भले ही गिफ्ट कर दी, उसको वैलिड मान लिया जाएगा, जो उसने शेयर दिया है उसको वैलिड मान लिया जाएगा।
लेकिन अगर ऐसा होता है प्रॉपर्टी डिवाइजेबल है, यानी जैसे कि घर में दीवार खींच के पता लग सकता है कि ये हिस्सा इसका है, उस केस में क्या होगा, जो गिफ्ट होगा वो वैलिड नहीं होता जब तक कि शेयर को स्पेसिफाई नहीं कर दिया जाता। मेरी बात समझिएगा, कंफ्यूजन को दूर करते हुए मूसा का रूल यही कहता है कि अगर प्रॉपर्टी डिवाइजेबल है तो जब तक डिवाइड नहीं हो जाती है, शेयर स्पेसिफाई नहीं हो जाता है, तब तक गिफ्ट को वैलिड नहीं बोला जाएगा, गिफ्ट को बोला जाएगा इर्रेगुलर। यहाँ पर वॉइड भी नहीं बोल रहे हैं, कैसा बोल रहे हैं, इर्रेगुलर बोल रहे हैं, फासिद बोल रहे हैं। अब इर्रेगुलर का क्या मतलब हुआ? इर्रेगुलर का मतलब ये है कि जिस कंडीशन की वजह से जो गिफ्ट है वो वैलिड नहीं बन रहा है, उस कंडीशन को हम कंप्लीट कर देते हैं, गिफ्ट वैलिड बन जाएगा। जैसे भले ही ये घर में हिस्सा नहीं पता ए का कितना है, लेकिन दीवार खींच के हम हिस्सा बना देंगे ए का, तो गिफ्ट जो होगा वो वैलिड हो जाएगा। तो मूसा इनडिवाइजेबल, जिसको डिवाइड ही नहीं किया जा सकता है प्रॉपर्टी को, उस प्रॉपर्टी का अगर कोई व्यक्ति गिफ्ट कर देता है तो उसको वैलिड मान लिया जाएगा। लेकिन अगर जो डिवाइजेबल था, जिसको डिवाइड किया जा सकता था, उसको डिवाइड नहीं किया, तो पहले डिवाइड करो और फिर गिफ्ट तब जाके वैलिड माना जाएगा। तो इसके बारे में ये ध्यान रख लीजिएगा, मूसा के प्रिंसिपल के बारे में। ये हनफी रूल जो है, हनफी जो इस्लामिक स्कूल है वहीं पर ही जो है एप्लीकेबल होता है। ये हनफी रूल है और ये हनफी इस्लामिक स्कूल पर एप्लीकेबिलिटी रखता है मूसा का प्रिंसिपल। Doctrine of mushaa ये कहता है कि अगर प्रॉपर्टी डिवाइजेबल है तो उसको जब तक डिवाइड नहीं किया जा सकता तब तक उसको वैलिड गिफ्ट नहीं माना जाएगा, और ये इर्रेगुलर बनाता है गिफ्ट को, वॉइड नहीं बनाता है। इसकी कुछ एक्सेप्शन भी है। पहली एक्सेप्शन है गिफ्ट टू को हायर। अगर कोई उत्तराधिकारी है, जैसे ए बी सी को प्रॉपर्टी अपने फादर ई से मिलती, तो उस केस में ए ने अपना शेयर बी को ही दिया क्योंकि वो उसके साथ का उत्तराधिकारी था, तो उस केस में अगर ये डिवाइजेबल प्रॉपर्टी है क्योंकि, और उसने गिफ्ट दे दिया बिना शेयर स्पेसिफाई किए, तो भी उसको वैलिड मान लिया जाएगा, इर्रेगुलर नहीं मानेंगे। Gift of share in zamindari by one of its co sharer, तो जमींदारी पहले होती थी, अब तो जमींदारी अबोलिशन एक्ट हो चुके हैं तो वहां पर ये चीज नहीं आएगी। बट जमींदारी की बात कर रहे हैं तो जमींदारी में हम मान लेते हैं किसी जमीन की बात अगर है, तो अगर जो दो व्यक्ति हैं को शेयरर हैं जमीन में, तो उसकी जो है जो जमीन दे रहा है व्यक्ति, मतलब अगर दोनों को शेयरर है तो आपस में कर सकते हैं कि हाँ ठीक है, भले ही जमीन को जो है लकीर खींच के बना सकते हैं आधी आधी, लेकिन अगर बिना स्पेसिफाई किए अगर दिया जा रहा है तो भी उसको वैलिड मान लेंगे। Gift of share in landed company के केस में, और gift of share in freehold property in commercial town, commercial town में जो फ्री होल्ड प्रॉपर्टी होगी उसमें अगर शेयर किया जा रहा है, गिफ्ट किया जा रहा है, तो भले वो डिवाइसेबल है तो भी उसको इरेगुलर नहीं मानेंगे, वैलिड मान लेंगे। तो ये तो हो गया मूशा का प्रिंसिपल। अब देख लेते हैं कि गिफ्ट को रिवोक किया जा सकता है या फिर नहीं। रिवोकेशन ऑफ गिफ्ट की बात करेंगे, इसको दो तरीके से पढ़ना है। पहला है बिफोर डिलीवरी ऑफ पोजेशन और दूसरा है आफ्टर डिलीवरी ऑफ पोजेशन। क्योंकि हमने क्लास में आपको लास्ट क्लास में बताया था कि जब भी हिबा की बात करें तो इमीडिएटली पोजेशन की भी डिलीवरी होनी जरूरी है। तो कह रहे हैं कि अगर डिलीवरी हो चुकी है तो क्या रिवोक हो सकता है गिफ्ट, या फिर डिलीवरी नहीं हुई है तो क्या रिवोक हो सकता है गिफ्ट। तो यहाँ इस चीज का आंसर ऐसे आएगा कि अगर जो प्रॉपर्टी है उसकी अभी डिलीवरी नहीं हुई, यानी कि जो गिफ्ट है उसकी अभी डिलीवरी नहीं हुई है, तो उस केस में डोनर एक डिक्लेरेशन बना के कि मैं अपने गिफ्ट को वापस लेता हूँ, गिफ्ट को वापस ले सकता है। ध्यान रखना, अगर गिफ्ट डोनी तक नहीं पहुंचा तो सिर्फ एक डिक्लेरेशन बना के कि मुझे गिफ्ट नहीं देना वापस ले सकता है डोनर अपने गिफ्ट को, लेकिन सिर्फ और सिर्फ डोनर ही ले सकता है। इन केस डोनर की अगर डेथ हो जाती है तो उसके अगर कोई उत्तराधिकारी होते हैं वो मना करें कि हम डोनी को गिफ्ट नहीं दे रहे हैं, अभी पोजेशन नहीं मिली है डोनी को और इन बिटवीन ही वो मना कर रहे हैं कि हमें नहीं देना डोनी को गिफ्ट, तो ये पॉसिबल नहीं है। मतलब अगर डोनर की डेथ हो जाती है तो फिर लीगल हायर उसके बिहाफ पर नहीं डिक्लेयर कर सकते कि हम डोनी को गिफ्ट नहीं दे रहे। यह अधिकार सिर्फ डोनर के पास है कि वो रिवोक करता है गिफ्ट को या फिर नहीं करता है। फिर दूसरा है आफ्टर डिलीवरी ऑफ पोजेशन। अगर एक बार गिफ्ट की डिलीवरी हो जाती है, पोजेशन मिल जाती है डोनी को, तो फिर उस केस में जो है डोनर है डिक्लेरेशन करके गिफ्ट को रिवोक नहीं कर सकता। यानी जब तक डिलीवरी ऑफ पोजेशन प्रॉपर्टी की नहीं हुई है तभी तक डोनर का अधिकार है। एक बार डोनी के पास पोजेशन गई तो डोनर जो है डिक्लेरेशन करके फिर से अपने गिफ्ट को रिवोक नहीं कर सकता। लेकिन कोर्ट के पास जाकर के, ध्यान से सुनिएगा, कोर्ट के पास जाकर के सफिशिएंट ग्राउंड देख करके, कैसे सफिशिएंट ग्राउंड कि मिस्टेक ऑफ फैक्ट से चला गया गिफ्ट उसके पास, या फिर फ्री कंसेंट नहीं थी, जबरदस्ती में उसे गिफ्ट बनाया गया, तब जो है गिफ्ट को वापस ले सकता है, रिवोक करा सकता है कौन, डोनर। या कोई और सफिशिएंट कॉज दिखा दे, कोई सफिशिएंट रीजन दिखा दे और रिवोक करा सकता है। लेकिन अगर गिफ्ट रिवोकेबल है तो, अब रिवोकेबल का मतलब जिसको वापस लिया जा सकता है, ऐसे ही गिफ्ट को वो कोर्ट के पास जाकर रिवोक करा सकता है। जो इररिवोकेबल गिफ्ट्स हैं उनको ले जाकर के कोर्ट के पास भी रिवोक इररिवोकेट नहीं करा सकता है। यानी कि सिंपल शब्दों में समझे जाए कि इररिवोकेबल गिफ्ट जो होते हैं उनको कोर्ट भी जो है रिवोक नहीं कर सकती है। अब इररिवोकेबल गिफ्ट्स क्या है ये लिख दिए हैं मैंने, पहले सुनिए। अगर प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है और पहचान में नहीं आती है, इस तरीके से चेंज हुई है, तो फिर गिफ्ट को रिवोक नहीं कराया जा सकता है। जैसे कि एक जमीन थी और जमीन को डोनर ने डोनी को गिफ्ट किया। अब जो डोनी था उसने समझ के कि मेरा गिफ्ट हो गया, उसने उस पर घर कंस्ट्रक्ट कर लिया।
अब क्योंकि जमीन तो रही नहीं, पहचान तो आई नहीं रही, अब तो घर बन गया, कुछ और ही बन गया है। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि क्योंकि अब आइडेंटिफिकेशन नहीं हो सकता है किसी वजह से, तो अब बोल रहे हैं फिर उसको वापस नहीं लिया जा सकता है। लेकिन अगर पहचान में आ रही है किसी तरीके से कोई भी प्रॉपर्टी है तो फिर वो वापस ली जा सकती है। फिर अगर कोई रिलीजियस पर्पस के लिए गिफ्ट बनाया गया था, स्पिरिचुअल बेनिफिट के लिए कोई गिफ्ट बनाया था, जैसे हमने लास्ट कल पढ़ा था कि सदका का जो गिफ्ट होता है वो रिलीजियस या स्पिरिचुअल बेनिफिट के लिए होता है, तो अगर ऐसा गिफ्ट दिया गया है तो उसको वापस नहीं लिया जा सकता। फिर gift by husband to wife और वाइस वर्सा, एक हस्बैंड अपनी वाइफ को कोई गिफ्ट देता है या वाइफ अपने हस्बैंड को कोई गिफ्ट देती है तो उसको वापस नहीं लिया जा सकता। लेकिन शिया लॉ में इस चीज का भी एक्सेप्शन है और कह रहे हैं कि अगर हस्बैंड वाइफ को या वाइफ हस्बैंड को गिफ्ट देती है तो वो रिवोक किया जा सकता है। फिर डोनर और डोनी प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में है तो उस केस में भी गिफ्ट जो है वो वापस नहीं लिया जा सकता, रिवोक नहीं हो सकता। अब शिया लॉ में प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में बोला कि ब्लड रिलेशनशिप को स्पेसिफाई किया है कि ब्लड रिलेशनशिप जो है उसको प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप मान लिया है। फिर डोनर या डोनी की बात करें तो उनमें से अगर एक भी व्यक्ति की डेथ हो गई है तो गिफ्ट वापस नहीं लिया जा सकता। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि अधिकार जो है गिफ्ट को वापस लेने का डोनर के पास में है, उसकी मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारियों के पास ये अधिकार नहीं है। डोनी ट्रांसफर कर देता है अपनी प्रॉपर्टी को, गिफ्ट में मिली प्रॉपर्टी को किसी और को, तो फिर रिवोक नहीं हो सकता। प्रॉपर्टी खो जाती है या डिस्ट्रॉय हो जाती है तो फिर कहाँ से लेके आएंगे, कहाँ से गिफ्ट वापस होगा। वैल्यू जो प्रॉपर्टी की वो बढ़ जाती है, उसके बाद में डोनर रियलाइज करता है कि मैंने गिफ्ट दे करके गलती करी, डोनी से वापस ले लूं, तो वो पॉसिबल नहीं है। तो ये तो हो गए हमारे पास कि रिवोक किया जा सकता है गिफ्ट को क्या नहीं। मूसा का प्रिंसिपल हमने पढ़ लिया और हिबा का जो कंसेप्ट था कल की क्लास और आज की कंसेप्ट को कंप्लीट करके पढ़ लीजिएगा, हिबा की कंसेप्ट क्लियर हो जाएगी। एग्जाम में इतना ही लिखाएंगे, अगर आपके लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं तो इनफ होगा। और अगर कोई स्पेसिफिक चीज पूछ ली जाए जैसे गिफ्ट को रेवोक किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, हिबा क्या होता है, मूसा का डॉक्ट्राइन क्या है, तो फिर आप उस चीज को उसी के अकॉर्डिंग जितने मार्क्स में आया हो लिख दीजिएगा। Thank you so much, thanks a lot. और अगर क्लास अच्छी लगी हो तो कल की क्लास के लिए बने रहिएगा। Thank you so much, thanks a lot, keep learning and keep smiling.